हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रियंका और आपका स्वागत है मेरे चैनल prisha mix में। यस, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक अनदर recipe के साथ आई हूँ। तो चलिए, ये है Gobi Manchurian. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसकी recipe. ये बहुत ही simple और easy होने वाला है। और प्लीज़ recipe स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आप इसे किसी भी फेमस शेफ़ की recipe से कंपेयर मत कीजिएगा, क्योंकि ये Gobi Manchurian है easy बिजी मेरे स्टाइल में। तो सबसे पहले इस Gobi Manchurian को बनाने के लिए हमें चाहिए गोभी। यस, तो इस तरह से मैंने कॉलीफ्लावर लिया है एक बड़े साइज़ का, उसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इस तरह से देखिए, बहुत छोटे पीस नहीं करने हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड करी हूँ, इसे हॉट वाटर के साथ मैंने वॉश कर लिया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करी हूँ ये मेरा फेवरेट कबाब मसाला, क्योंकि इसका कलर जो आता है और इसका जो फ्लेवर है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से मैंने ऐड कर दिया है इसमें कबाब मसाला। कबाब मसाला ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करी हूँ थोड़ा सा salt according to my taste. और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर। यस, कॉर्नफ्लावर इस recipe की जान है। तो थोड़े से कॉर्नफ्लावर डाल के हम इसे ड्राई मिक्स करेंगे। जैसे आपने देखा रेसिपीज़ में कि वो बैटर बना के करते हैं, पर नहीं, मैं ड्राई मिक्स करती हूँ। तो इस तरह से मैं ड्राई मिक्स करूँगी। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। फिर हमें यही जो recipe की ट्रिक है, मेन ट्रिक है, हमें थोड़ा थोड़ा कॉर्नफ्लावर ऐड करना है और मिक्स करते जाना है। फिर थोड़ा ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे जब तक हमारी गोभी बहुत अच्छी तरह से कोटिंग ना हो जाए गोभी की। तो हम इस तरह से मिक्स करते जाएँगे और जब तक हमारा गोभी में जो वाटर है वो ऑब्जर्व ना हो जाए, बिल्कुल हमारी गोभी ड्राई ड्राई सी ना लगे और अच्छी सी कोटिंग ना हो जाए। ये देखिए, इस तरह से कॉर्नफ्लावर मैं ऐड करती जा रही हूँ। इस तरह से तीन चार बार हमें थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। और ये देखिए, फाइनली जो मुझे टेक्सचर चाहिए थी मेरी गोभी के लिए वो मुझे मिल गई। फिर रख कर साइड रख देंगे और तैयार करेंगे मसाले। मसालों के लिए हमें इस तरह से फाइन चॉप गार्लिक चाहिए। गार्लिक लीफ से बिल्कुल ऑप्शनल है। फाइन चॉप चिली, विनेगर, आप लाइम जूस भी यूज़ कर सकते हैं। ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है। और यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के फाइन चॉप ऑनियन लिए हैं। अब एक पैन में हम हॉट ऑयल कर लेंगे, मस्टर्ड ऑयल अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जब हमारा ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम उसमें डालेंगे गोभी। यस, जो हमने गोभी अभी कोटिंग करके साइड रखी थी, अब हम उसे ऑयल में ऐड करेंगे और फिर मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से कुक होने देंगे। इस तरह से अच्छी तरह से कुक होने दीजिए। जब एक साइड से ये अच्छी तरह से थोड़ी सी कलर आ जाए तो हम इसे टर्न कर देंगे और टर्न करने के बाद इसे अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे ही कुक करना है। कुक करते जाएँगे और जब ये हमारी गोभी अच्छी तरह से दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए, जो कलर आपको डिज़ायर है वो आपका कलर अचीव हो जाए, तो हम इसे इस तरह से ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमारी क्रिस्पी वाली गोभी रेडी हो गई है। तो एक बार आप सुनिए इसके साउंड कितना क्रिस्पी बना है ये।
एक ही बार में बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगी। आपको ऐसे थोड़ा सा सेलो फ्राई करने के बाद फिर डीप फ्राई करना है, ठंडे होने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं करना है। तो इसी प्रोसेस को फॉलो करके सारी गोभी मैंने फ्राई कर ली है और यहाँ पे हॉट ऑयल में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा फाइन चॉप ऑनियन और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे अच्छी तरह से हम करेंगे कुक, अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली और जो मैंने गार्लिक लीव्स ली थी वो यहाँ पे ऐड करी हूँ। और ये है कॉर्नफ्लावर कॉर्न स्टार्च और इसके बाद हम इसे इस तरह से वाटर में मिक्स करके अच्छी तरह से दो स्पून लिया है मैंने, दो टेबल स्पून और इसमें मिक्स कर देंगे। इसे ज़्यादा कुक नहीं करना पड़ता, जस्ट हल्के लो फ्लेम पे हल्की सी बॉईल आ जाए तो समझिए रेडी हो गया है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सॉसेस, तो चिल्ली सॉस, टमाटो सॉस आप इसमें ऐड करिए, सोया सॉस। मैं सोया सॉस उतना प्रेफर नहीं करती इसलिए मैं पर्सनली इसे अवॉइड करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने डाला है ये सॉसेस और सॉसेस डालने के बाद हम इसे ज़्यादा बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के हल्का सा मिक्स करेंगे और जैसे हमें हल्का सा ये हॉट हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे विनेगर या लाइम जूस, आप जो भी यूज़ करें यहाँ पे ऐड कीजिए। और इसके बाद हम बिल्कुल इस तरह से अपने फ्लेम को बिल्कुल लो पे ही रखेंगे क्योंकि हमें सॉसेस कुक नहीं करने हैं ज़्यादा। और जब इस तरह से इसमें हल्की सी बॉईल आ जाए तो हम इसमें डालेंगे जो हमने गोभी फ्राई करके रखा है उसे ऐड कर देंगे। एक सेकेंड के लिए इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फ्लेम ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। हो गई हमारी Gobi Manchurian रेडी। तो होप आपको हमारी ये recipe अच्छी लगी हो तो please don't forget to like and subscribe my channel. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and thanks for watching.